हेलो व्यूवर्स, आपका हमारे चैनल Kids English Guru में स्वागत है। टेन के सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और टेन के पूरे कीजिए। आज हम आपको Ganesh Chaturthi क्या है, इसे क्यों और कैसे मनाते हैं, उसके ऊपर लाइंस बताएंगे हिंदी और English में। इसे आप Essay Paragraph में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए गणेश जी का नाम लेकर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Ganesh Chaturthi, which is also called Vinayak Chaturthi, is a Hindi festival celebrating the birth anniversary of Lord Ganesh. Ganesh Chaturthi, जिसे विनायक चतुर्थी भी कहा जाता है, एक हिंदू त्यौहार है जो भगवान गणेश की जयंती में मनाया जाता है। Ganesh Chaturthi is celebrated in the month of August September as per Gregorian calendar and in Bhadrapad according to Hindu calendar. यानी Ganesh Chaturthi अगस्त सितंबर के महीने में ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार और भाद्रपद हिंदू कैलेंडर के अनुसार मनाया जाता है। Ganesh Chaturthi is a 10 day long festival which start from the fourth day of the Bhadrapad month and celebrated to worship Lord Ganesh. Ganesh Chaturthi एक 10 दिनों का लंबा त्यौहार है जो भाद्रपद महीने के चौथे दिन से शुरू होता है और भगवान गणेश की पूजा करने के लिए मनाया जाता है। The history of Ganesh Chaturthi is not known. However, it became a prime festival and a public event under the patronage of Chhatrapati Shivaji Maharaj. Ganesh Chaturthi का इतिहास ज्ञात नहीं है, लेकिन यह छत्रपति शिवाजी महाराज के संरक्षण में एक प्रमुख उत्सव और एक सार्वजनिक कार्यक्रम बन गया। In the 19th century, after an appeal from Bal Gangadhar Tilak, Ganesh Chaturthi was started and was used as a tool of freedom struggle. 19वीं शताब्दी में बाल गंगाधर तिलक की एक अपील के बाद Ganesh Chaturthi को शुरू किया गया था और स्वतंत्रता संग्राम के एक उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया गया था। Lord Ganesh is the second and young son of Lord Shiv and Goddess Parvati. He is also known as Pratham Pujya because he is the first god to be worshipped. भगवान गणेश भगवान शिव और देवी पार्वती के दूसरे और युवा पुत्र हैं। उन्हें प्रथम पूज्य के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि वह पूजा करने वाले पहले देवता हैं। Lord Ganesh is also known as Vighna Vinashak. He is the one who destroys all the evils, obstacles and trouble from his devotees' life. भगवान गणेश को विघ्न विनाशक के रूप में भी जाना जाता है, अर्थात वे अपने भक्त के जीवन से सभी बुराइयों, बाधाओं और परेशानी को नष्ट कर देते हैं। People bring Ganpati idol and place it in their house for one and a half day, 5 days, 7 days और 10 days. लोग गणपति की मूर्ति लाते हैं और इसे अपने घर में 1.5 दिन, 5 दिन, 7 दिन या 10 दिन के लिए रख देते हैं।
Devotees offers durva grass, modak and puran poli to Lord Ganesh and also distribute it as prasad among the devotees. भक्त भगवान गणेश को दुर्वा, घास, मोदक और पूरन रोली चढ़ाते हैं और इसे भक्तों के बीच प्रसाद के रूप में वितरित करते हैं। The main text Ganesh Atharvashirsha, a portion in Atharvaveda which describe about Lord Ganesh, is recited by the devotees in their homes and temples. मुख्य पाठ गणेश अथर्वशीर्ष अथर्ववेद में एक भाग है जिसमें भगवान गणेश के बारे में उनके भक्तों द्वारा उनके घरों और मंदिरों में वर्णन किया गया है। तो ये लाइंस थी हिंदी और इंग्लिश में Ganesh Chaturthi के ऊपर कि कैसे मनाते हैं और क्यों मनाते हैं इंडिया में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी किड्स के लिए। इसको आप ऐसे Paragraph में भी यूज़ कर सकते हैं लाइंस को। एक दफ़ा आपको दोबारा Ganesh Chaturthi की ढेरों शुभकामनाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जल्द से जल्द टेन के पूरे कीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले। तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.